इसके पहले उन्नीस सौ सत्तासी में नेवल अकादमी में, नेवल अकादमी से व्यावसायिक अनुभव के लिए जुड़ी, जहाँ साहस और श्रम की प्रवृत्तियों को महत्व था। देखिए, अभी जब वो नेवल अकादमी में जब जुड़ी तो वहाँ का जो उनका अनुभव था वो बहुत ही मेहनत करने वाला और बहुत ही हिम्मत का काम था। इसके बाद नेवी में एविएशन ट्रेनिंग, अमेरिका में कमीशन अधिकारी बेसिक डिवाइंग डिवाइंग ऑफिसर का पद मिला। देखिए, इसके बाद इन्हें अमेरिका में कमीशन अधिकारी बेसिक डिवाइंग ऑफिसर का वहाँ पर उसको ये एविएशन जो ट्रेनिंग थी वहाँ पर उनको ऑफिसर का पद मिला। हेलीकॉप्टर प्रशिक्षण प्राप्त किया, उन्होंने हेलीकॉप्टर का भी प्रशिक्षण प्राप्त किया था। प्रशिक्षण के बाद ऑफिसर इंचार्ज बन गई। जैसे ही उनका हेलीकॉप्टर का प्रशिक्षण खत्म हुआ वैसे ही वो इंचार्ज, ऑफिसर इंचार्ज बन गई। सुनीता को United States naval test pilot course के लिए चयनित किया गया। पायलट बनने की स्थिति को प्रथम कदम माना। देखिए, जैसे यूनाइटेड स्टेट में नेवल टेस्ट का जो वहाँ पर पायलट का कोर्स था वो उनके लिए उनको चयनित किया गया, यानी उनको चूज़ किया गया। और उनका फिर जैसे ही पायलट बनने का उनका उनकी स्थिति जैसे ही वो बने ना पायलट, तो तभी उन्होंने समझा कि हाँ, मेरी जो जहाँ पर मुझे जाना है वहाँ के पहला पड़ाव है मैंने पार कर लिया। अंतरिक्ष पर जाने की तीव्र इच्छा थी इनकी, अंतरिक्ष में जाने की तीव्र इच्छा थी, वो इसलिए यही सब कोर्स कर रही थी जो उनको वहाँ अंतरिक्ष तक ले जाए। इसलिए हिम्मत नहीं हारी और नासा जाने में सफल हुई। तब से आज तक सुनीता नासा में कार्यरत है। और तब से इसलिए देखो उन्होंने कभी भी हिम्मत नहीं हारी, कितना भी मुश्किल उनका जो पड़ाव रहता था, कोई भी जो स्टेप रहता था उनका आगे बढ़ने का अंतरिक्ष की तरफ जाने में, वो सब में हिम्मत की ज़रूरत थी, लेकिन वो कभी भी हिम्मत नहीं हारती है और ना ही वो कभी कभी संतोष करके बैठ गई कि हाँ मुझे बस पायलट बन गई तो बहुत है, अभी मुझे आगे नहीं जाना है। उन्होंने अपना जो अंतरिक्ष में जाने का सपना था उसको, उससे वो जुड़ी रही और वो उसी के बारे में हमेशा सोचती थी कि मुझे वहाँ पर जाना ही है। तो वो सारे कितनी भी मुश्किलें क्यों नहीं आती थी, सभी कोर्स करने में वो सब सभी पड़ाव पार करती जा रही थी और आगे बढ़ती जा रही थी, सभी कदम आगे बढ़ती जा रही थी और पार करती जा रही थी।
अभी तब से लेकर जब उन, उन्होंने सोचा कि जो नासा है वो सिर्फ अंतरिक्ष के लिए काम करता है, तो नासा में जाने की उनकी बहुत ही इच्छा थी अमेरिका में जो है, तो उन, उनका नासा में उनका ही वो चयन हो गया और अभी तक वो नासा में ही कार्यरत हैं, यानी अभी तक वो नासा से जुड़ी हुई हैं, वहीं पर काम कर रही हैं। उन्नीस सौ अट्ठानवे में अंतरिक्ष यात्री कार्यक्रम में द्वितीय प्रयास में चयन हुआ। उन्नीस सौ अट्ठानवे में जब अंतरिक्ष में जाने का कार्यक्रम हुआ तो उसमें दूसरे प्रयास में, देखिए दूसरे प्रयास में उनको जाना था सुनीता विलियम्स को। पहले में उनका उनको पसंद नहीं किया गया, लेकिन दूसरी बार जाने में उनका नाम आया। दुनिया में हजारों वैज्ञानिक वैज्ञानिक और पायलट हैं, पर अंतरिक्ष यात्री केवल सौ हैं। देखो पूरी दुनिया में कितने हज़ारों की संख्या में वैज्ञानिक हैं, पायलट है, लेकिन अंतरिक्ष यात्री कितने हैं पूरी दुनिया में? सिर्फ सौ, यानी हंड्रेड। सुनीता ने खास मित्र और सहाध्यायी माइकल विलियम्स से शादी की और सुनीता पंड्या से सुनीता विलियम्स बनी। माइकल विलियम्स ने सुनीता को सिद्धि की सिद्धि में साथ दिया। देखिए उन्होंने माइकल विलियम्स नाम का जो उनके साथ जो पढ़ने वाला था उसके साथ उसने शादी की। तो उसने जो सुनीता पंड्या है उसमें से वो जैसे ही विलियम्स से शादी की तो उनकी सरनेम भी विलियम्स हो गई, इसलिए वो सुनीता विलियम्स बनी। और जो माइकल विलियम्स यानी उनके जो पति थे उन्होंने इसकी जो आ, सुनीता विलियम्स की जितनी भी सिद्धियाँ थी उसमें सब में उन्होंने सहयोग दिया, सब में उसने सपोर्ट किया। सुनीता को अंतरिक्ष परी बनाने में कल्पना चावला ने ही प्रेरणा स्रोत का काम किया है। सुनीता विलियम्स को जो अंतरिक्ष परी बनना था उसमें कल्पना चावला ने और उनको प्रोत्साहित किया आगे बढ़ने के लिए। उन्हों वो उनका प्रेरणा स्रोत रही कल्पना चावला। पता है ना कल्पना चावला कौन थी? हाँ, वो हमारे इंडियन इंडियन थी और वो अंतरिक्ष में वो भी गई थी, लेकिन दुर् दुर्भाग्यवश उनका जो वहाँ पर जो अंतरिक्ष यान था वो वहाँ पर उसका विस्फोट हो गया और वो ख़त्म हो गए। तो जब सुनीता विलियम्स और कल्पना चावला भी दोनों साथ में ही काम करती थी। चलिए आगे देखते हैं। पिछले आठ वर्षों में वर्षों में अंतरिक्ष यात्रा पर जाने वाली भारतीय मूल की दूसरी महिला की सकुशल वापसी से लोगों ने राहत की सांस ली। देखिए कल्पना चावला हमारे आठ वर्ष के अंदर पहले कल्पना चावला गई, उसी के आठ वर्ष के अंदर सुनीता विलियम्स जो हमारी मूल भारतीय की है, भारतीय मूल की है, तो वो जब वापस आ गई ना अंतरिक्ष से, तब सबने हमारे भारतीयों ने चैन की सांस ली कि हाँ भाई हमारी जो इंडियन है वो वापस आ गई है। एक जैसे ही कल्पना चावला ख़त्म हुई थी सबने वो शोक का माहौल हो गया था कि अरे हमारी भारतीय थी और वो जैसे ही गई और वहाँ पर अंतरिक्ष में वो विस्फोट हो गया। तो ये जब सकुशल वापस आ गई यानी सही सलामत वापस आ गई तो सबने राहत की सांस ली कि हाँ अभी सब वापस आ गए हैं, सही सलामत है सब। अपनी वापसी के समय उन्होंने कहा था कि नासा के अभियान में कल्पना के साथ काम करना बेहद सुखद अनुभव था।
जैसे ही वो अपनी यात्रा से वापस आई अंतरिक्ष से, तब उन्होंने बताया कि मेरा जब ये नासा का अभियान चल रहा था तब कल्पना के साथ ना, उसके साथ मेरा काम करने का बेहद ही अच्छा अनुभव रहा था। वो दोनों साथ में काम करती थी। हम दोनों की रुचि काफ़ी अलग थी, लेकिन भारतीय होना हमें एक सूत्र में पिरोता था। उन सब दोनों का जो जो अच्छे सब्जेक्ट जो थे कि उनके क्या क्या पसंद है, दोनों की पसंद अलग थी दोनों सभी बातों में। लेकिन कुछ एक आगे अभी आएगा एक म्यूज़िक सुनना, उन्हें भारतीय म्यूज़िक दोनों को अच्छा लगता था, लेकिन दोनों की बाकी सारी जो रुचियाँ हैं, हॉबीज़ है, वो सब अलग थी। लेकिन इनको जो ये भारतीय होना दोनों में एक एक सूत्र में उनको पिरोता था। उन दोनों को पता था कि हम दोनों इंडियन हैं, तो उन दोनों को वो भारतीय होना होने की वजह से दोनों जुड़ जाती थी कि हाँ हम दोनों इंडियंस हैं। तो इस तरह वो दोनों हैं वो मिलजुल कर अच्छे से रहती थी। दोनों को भारतीय संगीत बेहद से बहुत बेहद लगाव था। कल्पना से मुझे काफ़ी कुछ सीखने को मिला। सुनीता विलियम बना विलियम्स बताती हैं कि भाई उन दोनों को भारतीय यानी इंडियन म्यूज़िक को उन दोनों को बहुत बेहद ही पसंद था और कल्पना से उनको काफ़ी कुछ सीखने को मिला है सुनीता विलियम्स को। देखिए वो सुनीता विलियम्स को भारतीय संगीत क्यों कैसे पसंद था, उनसे लगाव क्यों था? क्योंकि उसके पापा जो भारतीय मूल के थे तो उन्होंने ज़्यादातर अपने ज़िंदगी यहीं पर काटी थी, तो उनको भारतीय संगीत है वो वहाँ पर सुनते होंगे, तो ये बचपन से सुनते सुनते उसकी आदी हो गई, तो इसलिए उसको ज़्यादा भारतीय संगीत पसंद था। और कल्पना चावला तो यहीं की थी, यहीं से वो गई थी, यहीं पर ज़्यादा बड़ी होकर फिर आगे पढ़ने को वहाँ पर गई थी। तो इनको भी पहले से ही भारतीय म्यूज़िक का लगाव था उससे, तो दोनों का वही जो ये पॉइंट है वो दोनों का सेम हो गया, यानी वहीं से दोनों का लगाव है और दोनों की रुचि वो एक सी हो गई। जून उन्नीस सौ अट्ठानवे में सुनीता को नासा के लिए चयनित किया गया। उन्नीस सौ अट्ठानवे में वो नासा के लिए चूज़ की गई। अगस्त उन्नीस सौ अट्ठानवे में उन्होंने नासा में प्रशिक्षण प्रारंभ कर दिया और उन्नीस सौ अगस्त में, जून में देखिए वो उनका, उनको पसंद किया गया और अगस्त से उनका उनकी ट्रेनिंग शुरू हो गई। कड़े प्रशिक्षण के बाद सुनीता खुद अंतरिक्ष यात्रा के लिए तैयार हो गई। वहाँ पर काफ़ी प्रशिक्षण उनका जो था, उनको काफ़ी वहाँ पर हार्ड था, बहुत ही मुश्किल था। सुनीता बताती हैं कि अंतरिक्ष स्पेस स्टेशन में ज़िंदगी आसान नहीं है। सुनीता ने बताया कि अंतरिक्ष जो स्पेस स्टेशन है वहाँ पर ज़िंदगी आसान नहीं है। खाने से लेकर नहाने तक यहाँ सब कुछ कठिन है। देखिए जब अंतरिक्ष में जाते हैं ना तो वहाँ पर सब कुछ बहुत ही मुश्किल है, कठिन है सब कुछ।
क्योंकि सारी जो हमारी जो नॉर्मल जो खाने पीने की चीज़ें है वो खाने खाना और वहाँ पर नहाना वो सब कुछ यहाँ से अलग है, कठिन है, अलग है, मुश्किल से ये सब हो पाता है। लौटने में मुश्किल होती है, आरंभ में चलने फिरने में दिक्कत होती है। देखिए हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं और दिमाग तैयार होने में समय लगता है। देखिए अंतरिक्ष से जैसे ही लौट कर आते हैं तो आने के बाद बहुत ही मुश्किल होती है। पहले तो शुरुआत में उनको चलने फिरने में भी तकलीफ होती है, फिर उनकी हड्डियाँ भी कमज़ोर हो जाती है जब स्पेस में जाते हैं, अंतरिक्ष में जाते हैं तो। और दिमाग को भी तैयार होने में समय लगता है, जो दिमाग है वो भी जल्दी काम नहीं करता है, उनको पहले जैसा जितना तेज़ नहीं रहता है। सुनीता ने खुद को अंतरिक्ष प्रशिक्षण प्रशिक्षण लेकर तैयार किया। खुद को उन्होंने सुनीता ने अंतरिक्ष प्रशिक्षण लेकर ऐसे तैयार किया कि वो वहाँ पर जब स्पेस में जाती है, अंतरिक्ष में जाती है तो वो अच्छे से रह पाती है, तभी तो वो रुकी थी। वैज्ञानिक तकनीक तकनीकी भरे व्याख्यान रूस में रहकर अंतरिक्ष कार्यक्रम तथा उनके या, यान आदि के बारे में जानकारी प्राप्त की। जब वो विज्ञान ये कहाँ पे रूस में जब थी, पहले तो तकनीकी भरे व्याख्यान એટલે तकनीकी कैसे तकनीकी काम करते, जब वहाँ पर स्पेस में जाते तो स्पेस कैसे का हो, जो स्पेस शटल होता है उसके बारे में पहले सारी टेक्नोलॉजी के बारे में उन्होंने सीखा। फिर रूस में रहकर उन्होंने अंतरिक्ष कार्यक्रम में तथा यान के बारे में जो भी है उसके कार्यक्रम कैसे कैसे वहाँ पे काम करना है, कैसे वहाँ पर रहना है और सभी कुछ बातें हैं वहाँ पर जाकर उन्होंने प्राप्त की। उनके गोताखोरी में अनुभव होने वाली भारहीनता से स्पेस वॉक प्रशिक्षण में सहायता प्रदान की। जैसे गोताखोर यानी जो स्विमिंग करते थे ऊपर से जंप करके, तो उसमें जो भारहीनता जैसे यानी जो वज़न नहीं होता है ना हमारे शरीर में, तो वहाँ पर जब स्पेस में ऐसा ही है कि हमारे जो शरीर है उसके भार है वो एकदम हल्का हो जाता है, तो वहाँ पर चलने फिरने में बहुत ही मुश्किल आती है। लेकिन ये इनकी गोताखोरी के अनुभव ने, गोताखोरी यानी वही मैंने जो बताया स्विमिंग करना, वो भी वैसे अंदर जाके एकदम वो क्या वो नहीं होते गोताखोर को इसके किसको कहते हैं जो जाते हैं समंदर के अंदर मोती लेकर आते हैं, तो सब कुछ ऑक्सीजन ऑक्सीजन लगाकर जब जाते हैं अंदर तो वहाँ पर भी भारहीनता का अनुभव होता है, क्योंकि वहाँ पर हमारे जो शरीर का जो वज़न होता है वो हल्का हो जाता है। तो वो उनको इधर अंतरिक्ष में जाने में और जब वहाँ पर भी भारहीनता का जब अनुभव होता है तो उसमें उनको बहुत अच्छा सहायता हुई।
और अंतरिक्ष यात्रा के संदर्भ में बहुत सी वैज्ञानिक जानकारियाँ और मुश्किलों के बारे में जाना। उन्होंने पता, उनको पता चला कि भाई अरे अंतरिक्ष यात्रा के दौरान क्या क्या मुश्किलें आती हैं और जानकारी जो भी ज़रूरी जानकारी उनको मिली। वे अंतरिक्ष के संभव, संभवित खतरों से खेलने के लिए पूर्वतः तैयार हो चुकी थी। सुनीता पूरी तैयारी के लिए नौ दिन पानी के अंदर भी रही। प्रशिक्षण खत्म होने में करीब आठ साल लगे। देखिए, वो पानी में भी रह चुकी हैं अंदर। कितने दिन तक रही थी पानी में? देखिए, नौ दिन, पूरे नौ दिन रही थी अंदर, पानी के अंदर। यानी पानी ऊपर की साइड पानी और नीचे अंदर की साइड रहने, खाने पीने की जो व्यवस्था होती है, ऐसे नौ दिन बाकी ऐसे नहीं, सांस रोक के नौ दिन पानी में नहीं, अंदर रहना होता है वहाँ पर और ऊपर पानी होता है, यानी पानी के अंदर वो रही है नौ दिन। और फिर प्रशिक्षण खत्म होकर उनके की सारी प्रशिक्षण जो पूरी ट्रेनिंग लेने में उनके पूरे आठ साल लगे थे।